Hello traders, welcome back to my channel the MarketVerse. इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ अपनी Intraday analysis शेयर करूंगा जिसमें कम से कम risk reward ratio one is to two या फिर इससे ज़्यादा का होगा। तो चलिए आज की इस बेहतरीन वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले ट्रेडर्स हम लोग उन स्टॉक्स को डिस्कस कर लेते हैं जिसे मैंने आप लोगों के साथ फ्राइडे के Intraday सेशन के लिए शेयर किया था कि आखिर उन स्टॉक्स ने फ्राइडे के दिन कैसा परफॉर्मेंस दिया था। तो फ्राइडे के दिन ट्रेडर्स हम लोग को ज़्यादा Intraday ट्रेड्स लेने का मौका नहीं मिल पाया, सिर्फ दो ही Intraday ट्रेड्स में हमारे एंट्री ट्रिगर हुए। सबसे पहला था HDFC Life। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग को एक बहुत ही शानदार ब्रेकडाउन देखने का मौका मिला और फिर ये बहुत ही ईजिली हमारे टारगेट को अचीव करता हुआ नजर आया है। तो अगर आप में से किसी ने भी HDFC Life के अंदर कोई भी ट्रेड इनिशिएट किया था तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, क्योंकि अगर हम लोग इसको 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर भी देखेंगे तो देख सकते हैं कि सबसे पहले हम लोग को 15 मिनट टाइम फ्रेम में एक कंप्लीट ब्रेकडाउन देखने का मौका मिला, यानी कि कैंडल का क्लोजिंग देखने के लिए मिला और उसके बाद हम लोग देख सकते हैं कि कंटिन्यूअसली एक फॉल आया और ये सक्सेसफुली हमारा टारगेट अचीव किया। इसके साथ साथ ट्रेडर्स हम लोग को अल्ट्राटेक सीमेंट में भी एंट्री लेने का मौका मिला था। अगर हम लोग इसको भी छोटे टाइम फ्रेम पर एनालाइज करेंगे तो देख सकते हैं कि हम लोग को एक बहुत ही सुंदर सा क्लोजिंग देखने के लिए मिला था मॉर्निंग सेशन में ही, और उसके बाद इसके अंदर लो बनते हुए नजर आया 8045 के अराउंड में, और फिर कंटिन्यूअसली ये हमारे कॉस्ट जोन के आसपास में ही या फिर हल्का सा प्रॉफिट में ही मूव करते हुए नजर आया दो बजे तक। तो I hope traders UltraTech cement के अंदर भी अगर आप लोगों ने कोई भी ट्रेड इनिशिएट किया था तो डेफिनेटली एक अच्छा खासा प्रॉफिट या फिर कॉस्ट टू कॉस्ट ही एग्जिट किए होंगे, क्योंकि ट्रेडर्स इसके अंदर हमारा जो फर्स्ट टारगेट था वो 8060 का था और जिसको ये सक्सेसफुली अचीव करता हुआ नजर आया है। इसके साथ साथ ट्रेडर्स हम लोग को किसी भी Intraday स्टॉक में एंट्री लेने का मौका नहीं मिल पाया, जैसे कि सन टीवी के अंदर कोई भी ब्रेकआउट नहीं मिला, ना ही अंबुजा के अंदर हम लोग को ब्रेकडाउन देखने का मौका मिला और ना ही हिंडाल्को के अंदर हम लोगों का कोई भी एंट्री ट्रिगर हुआ। फ्राइडे के दिन दो Intraday स्टॉक में हमारा एंट्री ट्रिगर हुआ और उसमें से HDFC Life traders हमारे लिए एक बहुत ही बेहतरीन Intraday ट्रेड साबित हुआ है। तो I hope आप लोगों को मेरी एनालिसिस जो है वो पसंद आ रही होगी, इसीलिए मैं चाहूँगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा, साथ ही में चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा जिससे कि मुझे थोड़ी सी और मोटिवेशन मिल सके। तो चलिए ट्रेडर्स अब हम लोग उन स्टॉक्स को डिस्कस कर लेते हैं जिसे आप लोग कल के लिए अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हैं और कल जिन स्टॉक्स के अंदर पोटेंशियली हम लोग को कोई भी ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन देखने के लिए मिल सकता है। तो कल के लिए ट्रेडर्स मेरा सबसे पहला Intraday स्टॉक रहेगा अंबुजा सीमेंट्स। इसको ट्रेडर्स हम लोगों ने फ्राइडे के लिए भी अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रखा था, लेकिन फ्राइडे के दिन हम लोग को इसके अंदर कोई भी ब्रेकडाउन देखने के लिए नहीं मिला। इनफैक्ट इसके अंदर भी हम लोग देख सकते हैं कि फ्राइडे के दिन भी लगभग 10 बजे के बाद में सेलिंग प्रेशर ही क्रिएट होता हुआ नजर आया है। तो ये जो स्टॉक है वो हल्का सा और भी ज्यादा कन्विक्शन दे रहा है फ्राइडे के इसके मोमेंटम को देखते हुए। तो इसीलिए अगर कल के दिन ये अपनी ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर देता है, जहां पर हम लोग देख सकते हैं कि ऑलरेडी ये बहुत बार सपोर्ट ले चुका है, तो उस केस में हम लोग को इसके अंदर एक अच्छा खासा Intraday फॉल देखने के लिए मिल सकता है।
तो इसीलिए ट्रेडर्स आप लोग अंबुजा सीमेंट्स को एक बार फिर से कल के लिए अपने रडार पर जरूर रखिएगा। इसका जो लेवल्स है वो अभी भी सेम रहेगा। कल के लिए मेरा दूसरा Intraday स्टॉक रहेगा रिलायंस। रिलायंस के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि ये जो जोन मैंने ड्रॉ किया हुआ है वो बहुत ही ज्यादा क्रूशियल रोल प्ले कर रहा है। यहीं पर आकर के रिलायंस के अंदर कंटिन्यूअस हम लोग को एक सेलिंग प्रेशर क्रिएट होता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन अगर हम लोग रिलायंस को वन डे के टाइम फ्रेम पर देखेंगे तो देख सकते हैं कि इसके अंदर कंटिन्यूअस हम लोग को हायर वॉल्यूम्स के साथ में बाइंग होते हुए नजर आ रहा है। तो इसीलिए अगर रिलायंस कल अपने इस क्रूशियल जोन का ब्रेकआउट हम लोग को दे देता है तो डेफिनेटली एक अच्छा खासा Intraday मूव हम लोग को रिलायंस के अंदर देखने के लिए मिल सकता है। तो इसीलिए ट्रेडर्स कल के लिए आप लोग रिलायंस को जरूर अपने रडार पर रखिएगा। इसका जो लेवल्स है वो मैंने आप लोग के लिए यहाँ पर मेंशन कर दिया है। कल के लिए मेरा अगला Intraday स्टॉक रहेगा गुजरात गैस। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि ये जो ट्रेंड लाइन है उस पर ये बार बार आकर के सपोर्ट ले रहा है। साथ ही में यहाँ पर एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को हेड एंड शोल्डर पैटर्न भी क्रिएट होता हुआ नजर आ रहा है। उसके साथ साथ ट्रेडर्स अगर हम लोग इस हेड एंड शोल्डर पैटर्न को इग्नोर भी कर दे तब भी देख सकते हैं कि ये जो जोन मैंने ड्रॉ किया हुआ है वो इसके लिए बहुत ही ज्यादा क्रूशियल रोल प्ले कर रहा है। पहले यही जोन इसके लिए एज अ रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा था, फिर यहाँ पर एक ब्रेकआउट देखने का मौका मिला एक अच्छे वॉल्यूम के साथ में, फिर यहाँ पर रीटेस्टिंग हुआ और एक अच्छा मोमेंटम भी जनरेट हुआ। लेकिन पिछले दो तीन दिन से हम लोग देख सकते हैं कि एक हायर वॉल्यूम पर इसके अंदर सेल ऑफ देखने के लिए मिल रहा है। तो ऐसे में कल अगर ये अपनी इस ट्रेंड लाइन को और इस जोन को ब्रेक कर देता है तो डेफिनेटली डबल कंफर्मेशन के साथ हम लोग गुजरात गैस के अंदर भी सेलिंग साइड के लिए अपने ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं। तो इसीलिए ट्रेडर्स आप लोग कल के लिए गुजरात गैस को भी अपने रडार पर रखिएगा। अगर मार्केट के अंदर वीकनेस रहता है या फिर गुजरात गैस के अंदर अच्छे वॉल्यूम पर हम लोग को सेल ऑफ देखने के लिए मिलता है तो उसके बाद आप लोग और भी हायर टारगेट के लिए वेट कर सकते हैं। मैं पर्सनली जो भी चीज़ें करूंगा वो आप लोगों को अपने TELEGRAM CHANNEL पर अपडेट कर दूंगा, तो जो लोग चाहे इसे ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आप लोगों को इसका नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पर भी ट्रेडर्स मैं आप लोगों के साथ लाइव मार्केट में कुछ Intraday चार्ट एनालिसिस साथ ही में कुछ Intraday अपडेट्स भी प्रोवाइड करते रहता हूँ। और कल के लिए ट्रेडर्स मेरा अगला Intraday स्टॉक रहेगा चोला फिन। इसके अंदर भी ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि ये जो जोन मैंने ड्रॉ किया हुआ है वो इसके लिए बहुत ही ज्यादा क्रूशियल रोल प्ले कर रहा है। अगर हम लोग डिटेल में बात करें तो दो महीना पहले ये अपने इसी जोन पर हम लोग देख सकते हैं कि रेजिस्टेंस फेस कर रहा था, फिर ब्रेकआउट आने के बाद यहाँ पर ही कंसोलिडेशन देखने के लिए मिला, फिर एक अच्छा खासा मोमेंटम भी इसके अंदर जनरेट होता हुआ नजर आया। लेकिन अभी स्टॉक के अंदर एक हल्का सा वीकनेस नजर आ रहा है, क्योंकि सबसे पहला ब्रेकआउट हम लोग को ऑलरेडी इसके अंदर देखने के लिए मिल चुका है जो था ग्यारह सौ बीस लेवल का। हम लोग देख सकते हैं कि ग्यारह सौ बीस पे इसके अंदर एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न क्रिएट होता हुआ नजर आ रहा था, जिसको हम लोगों ने ट्रेड भी किया था। फिर यहाँ पर एक अच्छा खासा ब्रेकडाउन देखने का मौका मिला और फिर कंटिन्यूअसली हम लोग देख सकते हैं कि इसके अंदर एक हायर वॉल्यूम पर हम लोग को सेल ऑफ होते हुए नजर आ रहा है। तो ऐसे में ट्रेडर्स अगर कल के दिन ये अपने इस जोन को भी ब्रेकडाउन दे देता है तो डेफिनेटली एक अच्छा खासा Intraday मोमेंटम हम लोग को इसके अंदर भी कैप्चर करने के लिए मिल सकता है। तो इसीलिए मेरा सजेशन यही रहेगा कि आप लोग इसे भी अपने रडार पर जरूर रखिएगा।
लेकिन ट्रेडर्स आप लोग बस एक बात ध्यान में रखिएगा कि ये जो एनालिसिस है वो वन आवर के टाइम फ्रेम पर है, तो कम से कम इस ट्रेड को इनिशिएट करने से पहले आप लोग 15 मिनट का वेट जरूर कर लीजिएगा और प्रॉपर जब 15 मिनट कैंडल अपने इस सपोर्ट के नीचे में क्लोजिंग दे देगा, यानी कि अच्छी तरह से ब्रेकडाउन हो जाएगा, उसके बाद ही आप लोग इस ट्रेड में एंट्री लीजिएगा। कल के लिए मेरा अगला Intraday स्टॉक रहेगा टाटा केमिकल्स। इसके अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि 15 मिनट के टाइम फ्रेम में एक बहुत ही शानदार हम लोग को असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न क्रिएट होता हुआ नजर आ रहा है। तो ऐसे में कल अगर यहाँ पर हम लोग को ब्रेकआउट देखने का मौका मिलता है तो डेफिनेटली एक अच्छा खासा Intraday मूव हम लोग इसके अंदर भी कैप्चर कर सकते हैं, क्योंकि अगर हम लोग वन डे के टाइम फ्रेम पर टाटा केमिकल्स को एनालाइज करेंगे तो हम लोग देख सकते हैं कि एक अच्छे वॉल्यूम के साथ में यहाँ पर ब्रेकआउट देखने का मौका मिला था। फिर कहीं ना कहीं यहाँ पर ये रीटेस्टिंग करने के लिए आया और पिछले तीन चार दिन से हम लोग देख सकते हैं कि इसके अंदर भी एक हायर वॉल्यूम पर बाइंग होते हुए हम लोग को दिख रहा है। तो ऐसे में अगर कल हम लोग को इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट देखने का मौका मिलता है, जो कि इसके लिए डेली टाइम फ्रेम पर एज ए रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा है, तो डेफिनेटली एक अच्छा खासा Intraday मोमेंटम हम लोग को टाटा केमिकल्स के अंदर भी देखने के लिए मिल सकता है। तो इसीलिए ट्रेडर्स आप लोग टाटा केमिकल्स को भी जरूर अपने रडार पर रखिएगा। इसका जो लेवल्स है वो मैंने आप लोग के लिए यहाँ पर मेंशन कर दिया है। कल के लिए मेरा अगला Intraday स्टॉक रहेगा L N T. L N T के अंदर ट्रेडर्स हम लोग देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत सा हम लोग को ट्रायंगुलर पैटर्न क्रिएट होता हुआ नजर आ रहा है, जिसके अंदर ये खुद को बहुत ही अच्छी तरह से कंसोलिडेट भी कर रहा है। ये अपने इस ट्रेंड लाइन पर हम लोग देख सकते हैं कि बार बार सपोर्ट ले रहा है। साथ ही में ऊपर वाले ट्रेंड लाइन पर हम लोग देख सकते हैं कि रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। तो स्टॉक जो है वो अपवर्ड डायरेक्शन में है और यहाँ पर एक बुलिश पेनेंट पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ है। तो अगर कल मार्केट के अंदर हल्का सा भी स्ट्रेंथ रहता है और निफ्टी फिफ्टी के अंदर बाइंग होते हुए नजर आता है तो डेफिनेटली एल एन टी के अंदर भी हम लोग को एक अच्छा खासा ब्रेकआउट देखने के लिए मिल सकता है। क्योंकि ट्रेडर्स अगर हम लोग इसको ध्यान से देखेंगे तो देख सकते हैं कि यहाँ पर भी ये बहुत ही खूबसूरत सा कप और हैंडल पैटर्न का भी फॉर्मेशन कर रहा है, साथ ही में एक बुलिश पेनेंट पैटर्न का भी फॉर्मेशन ये ऑलरेडी कर चुका है। तो इसीलिए आप लोग इसे जरूर अपने रडार पर रखिएगा, क्योंकि ब्रेकआउट आने के बाद एक अच्छा खासा Intraday मोमेंटम हम लोग को ये प्रोवाइड कर सकता है। लेकिन ट्रेडर्स अगर कल मार्केट के अंदर वीकनेस रहता है और एल एन टी अपने इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक कर देता है, जिसको हम लोग देख सकते हैं कि ये पिछले डेढ़ महीना से बहुत ही अच्छी तरह से रिस्पेक्ट दे रहा है, तो उस केस में हम लोग को इसके अंदर एक अच्छा खासा सेलिंग प्रेशर भी क्रिएट होता हुआ नजर आ सकता है। लेकिन अभी चूंकि यहाँ पर एक बुलिश पेनेंट पैटर्न फॉर्म है और स्टॉक के अंदर भी स्ट्रेंथ नजर आ रहा है, इसीलिए बाई साइड का लेवल्स मैंने आप लोग के लिए यहाँ पर मेंशन कर दिया है। अगर कल सेलिंग साइड में हम लोग को ट्रेड इनिशिएट भी करना होगा तो फिर हम लोग प्रॉपर 15 मिनट कैंडल क्लोजिंग का वेट करेंगे और जब एक अच्छा खासा ब्रेकडाउन देखने के लिए मिल जाएगा उसके बाद हम लोग देखेंगे कि स्टॉप लॉस कहाँ पर रख सकते हैं और उस हिसाब से अगर हम लोग को one is to two risk reward ratio देखने के लिए मिलेगा सेलिंग साइड के ट्रेड के अंदर, तो हम लोग डेफिनेटली सेलिंग साइड में भी एक ट्रेड को इनिशिएट कर पाएंगे। तो जैसा भी होगा आप लोगों के साथ मैं अपने TELEGRAM CHANNEL पर अपडेट प्रोवाइड कर दूंगा, तो इसीलिए आप लोग इसे भी जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। यहाँ पर ट्रेडर्स जो भी चीज़ें आप लोगों को मिलती है वो प्रॉपर रीजंस के साथ में मिलती है।
और वो कम्प्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट रहती है। और आई होप आप में से जितने भी लोगों ने बहुत ही पहले से TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन करके रखा है उन लोगों को डेफिनेटली इन सारे अपडेट्स से कुछ ना कुछ बेनिफिट्स मिलता होगा लाइव मार्केट के अंदर में। अब कल के लिए ट्रेडर्स मैं अपने आखिरी Intraday स्टॉक को डिस्कस करने से पहले चाहूंगा कि अगर आप लोगों को मेरी एनालिसिस पसंद आ रही है और अगर अभी तक आप लोगों ने बाई चांस इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा। साथ ही में ट्रेडर्स ऐसे ही बेहतरीन Intraday analysis के लिए आप लोग चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए अब हम लोग अपने आखिरी Intraday स्टॉक को डिस्कस कर लेते हैं जो कि है टेकेम। टेकेम के अंदर ट्रेडर्स आप लोग देख सकते हैं कि ये जो जोन मैंने ड्रॉ किया हुआ है वो इसके लिए बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल रोल प्ले कर रहा है। स्टॉक के अंदर हल्का सा हम लोग को स्ट्रेंथ देखने के लिए डेफिनेटली मिल रहा था। यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि जो गैप क्रिएट होते हुए हम लोग को नजर आया था एग्जैक्टली ये इसको फिल करते हुए दिखा है और अब जाकर के ये अपने इसी जोन पर बार-बार आकर के सपोर्ट ले रहा है। यहाँ पर एक अच्छा खासा पैटर्न भी हम लोग को देखने के लिए मिल रहा है। तो ऐसे में अगर कल के दिन ये अपने इस पैटर्न का ब्रेकडाउन हम लोग को दिखला देता है तो डेफिनेटली एक अच्छा खासा Intraday मूव हम लोग को टेकेम के अंदर भी देखने के लिए मिल सकता है। क्योंकि ट्रेडर्स अगर हम लोग टेकेम को भी वन डे के टाइम फ्रेम पर एनालाइज करेंगे तो देख सकते हैं कि वन डे के टाइम फ्रेम में भी टेकेम के अंदर कंटिन्यूअस हम लोग को एक बाइंग होते हुए नजर आ रहा था और स्टॉक के अंदर फ्राइडे के दिन पहला हम लोग को रेड कैंडल भी बनते हुए दिख रहा है। तो इसीलिए ट्रेडर्स अगर कल के दिन ये अपने इस फ्राइडे के लो को ब्रेक कर देता है जहां पर ऑलरेडी ये बहुत बार सपोर्ट ले चुका है तो उस केस में हम लोग को इसके अंदर एक अच्छा खासा Intraday मूव देखने के लिए डेफिनेटली मिल सकता है। तो इसका भी लेवल्स ट्रेडर्स मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पर मेंशन कर दिया है, आप लोग जरूर इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। और कल के लिए ट्रेडर्स आप लोग इन सारे Intraday stocks को अपने रडार पर रख सकते हैं। लेकिन मेरा सजेशन यही रहेगा कि चूंकि कल मंडे भी है, मार्केट पिछले दो दिन से बंद था, तो मैक्सिमम स्टॉक के अंदर हम लोग को बहुत ही ज्यादा वोलेटाइल नजर आएगा ओपनिंग सेशन में। तो आप लोग कम से कम फाइव मिनट या फिर फिफ्टीन मिनट का वेट कर लीजिएगा कोई भी ट्रेड इनिशिएट करने से पहले। अगर कैंडल का क्लोजिंग बहुत ही ज़्यादा दूर हो जाता है तो फिर हम लोग रीटेस्टिंग का वेट करेंगे और उसके बाद अपने ट्रेड को इनिशिएट कर सकते हैं। और अगर बिना हम लोग को एंट्री का मौका मिले हुए भी किसी भी Intraday स्टॉक में टारगेट भी अचीव हो जाता है तब भी ट्रेडर्स आप लोग घबराइएगा मत। अगर किसी दूसरे Intraday स्टॉक के अंदर कोई भी अपॉर्चुनिटी देखने के लिए मिलेगा तो लाइव मार्केट में मैं आप लोगों के साथ अपने TELEGRAM CHANNEL पर डेफिनेटली अपडेट कर दूंगा। तो इसीलिए आप लोग पूरे पेशेंस के साथ अपने ट्रेड को इनिशिएट कीजिएगा जहां पर आप लोगों को प्रॉपर ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन देखने के लिए मिलता है। क्योंकि अभी मैंने सात Intraday स्टॉक का एनालिसिस शायद आप लोगों के साथ शेयर कर दिया है, तो इसमें से एक या दो Intraday स्टॉक में भी अगर आप लोग सक्सेसफुली ट्रेड इनिशिएट करते हैं और टारगेट अचीव होता है तो आप लोग more than enough profit generate कर सकते हैं। इसके साथ साथ ट्रेडर्स आप में से बहुत सारे लोग पूछते रहते हैं कि कैसे मैं अपने Intraday stocks को सेलेक्ट करता हूं, तो ये वीडियो जो अभी आपके स्क्रीन के ऊपर में शो हो रही है आप लोग इसे चेकआउट कर सकते हैं। ये वीडियो 45 मिनट की है और इसके अंदर मैंने बहुत ही ज़्यादा डिटेल में आप लोगों को हर एक चीज़ के बारे में सिखाया हुआ है। तो आज के लिए ट्रेडर्स बस इतना ही। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। धन्यवाद।